कि ये मंत्र और इसकी विधी विश्वामित्र के साथ प्रारंब हुई और ऐसा संख स्थापन करें जिसमें कम से कम आज की वासा में एक कीलो धान आ सकें, एक कीलो चावल आ सकें, इतना बड़ा, और दित्य इस मंत्र को जब करें प्र्म प्र्या मंत्र को और अक्षट उसमें डालते रहें अक्षट का मत्रा बे़े टूटा वुआ चावल नहीं अक्षट पूरह चावल चुना हुआ डिभी में रखे एक मंत्र पड़े एक चावल डाल दे और जब तक वो संक पूरह नहीं हो जाए भरनी जाए चावनों से तब तक उसादना विदी को करता रहे हो सकता है जब चावनों से पूरा ढख जाए तब एक अनुष्ठान संपन्न होता है और एक अनुष्ठान संपन्न व्यक्ति कर लेता है उसके जीवन में दोनों आथों से खर्च करने के बावजूद भी धनकी न और प Follow आति हैंब प्राप मंत्र के साथ या लिखा होगा आप आप देखिश है यह संकल्प छुछेक है कि वह विनाख गुरु की आग्या कि किसी दूसरे को मंत्र लेंगा बोलेंगा आप उच्चान करेंगे फिर लिखतें लोग्ष दे श्रीम, रीम, एम, स्वर्ण लक्ष्मियाई, सिद्धिर्भव, स्थापय, जाग्रय, ममग्रहे, पूर्ण लक्ष्मियाई, नमह, ओम, श्रीम, रीम, रीम, एम, एम, स्वर्ण लक्ष्मियाई, सिद्धिर्भव, स्थापय, जाग्रय, ममग्रहे, पूर्ण लक्ष्मियाई, नमह, ओम, श्रीम, रीम, एम, एम स्वर्ण लक्षमीयई, सिद्धिरभव, स्थापय जाग्रय, ममग्रह, पूर्ण लक्षमीयई, नमह, इसमें ममग्रह, वहां आप अपने नाम का उचचान करें, कि आपका नाम एमान लो जगननात, तो जगननात रहे, या किसन लाल है, तो किसन लाल गरहे, मम की जगए, उस सब्द का अपने अपना नाम उच्छान करेंगे और इसके लिए माला की जरूरत नहीं है सामने यह आयूद स्थापन कर दें फिर इन आयूदों के पीछे उस यंत्र को स्थापन करें और आयूदों के आगे पार्द लक्षमी को स्थापन करें पार्द लक्षमी आप के बाद में लक्षमी की आरती कर दें